नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी को भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पर पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़ी जल्दबाजी और हड़बड़ी की किस्म के नेचर को दर्शाता है, जिसके तहत इंस्टेंट डिसीजन लेना या अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं, कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना सब आपकी बेसिक नेचर में रहेगा। पेशेंस थोड़ा सा कम देखने को मिलता है, क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है, इसलिए अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी एक्शन लेते हुए यहाँ देखने को मिलते हैं। यहाँ जब फिंगर की लेंथ शॉर्ट होती है तो कई मरतबा बिना सोचे समझे अपनी बात को कह देना या डायरेक्टली एक्शन लेने से कई मरतबा नुकसान भी होता है। इसलिए जब आप एनालिसिस करके कोई भी काम करेंगे या दूरदर्शिता रख करके निर्णय लेंगे तो आपके काम में बहुत अच्छा परफेक्शन यहाँ देखने को मिलेगा। और शॉर्ट फिंगर होने के कारण आप किसी के अंडर में कंफर्टेबल वर्क नहीं कर पाएंगे, क्योंकि खुद के रूल्स, रेगुलेशन, एथिक्स या मन मुताबिक काम करना पसंद ज़्यादा करते हैं। वहीं दूसरों को अपने अंडर में रख अच्छे से काम निकलवा पाने में आप यहाँ सक्षम रहेंगे। लिटिल फिंगर की लेंथ शॉर्ट है क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक नहीं पहुँच रहा, तो हल्का सा कम्युनिकेशन अफेक्ट होता है। स्ट्रेंजर या अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय शर्मीलापन या हिचकिचाहट थोड़ी देखने को मिलती है या मन के अंदर बातों को दबाने वाले देखने को मिलते हैं। बिजनेस के रिगार्डिंग अगर बात करें तो मैनेजमेंट हल्का सा वीक देखने को मिलता है। अगर एक समय पर एक से ज़्यादा काम अपने हाथ में लिया तो उन सारे कार्यों में देरी, अड़चन, बाधा, रुकावट जैसी चीज़ें उत्पन्न होने लग जाती है। तो इस चीज़ पर आप जो है कंट्रोल पा सकते हैं एम्प्लॉय हायर करके, मैनेजमेंट स्ट्रॉन्ग दूसरे लोगों के हेल्प के द्वारा कर सकते हैं। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ में देखेंगे तो थर्ड फिंगर की लेंथ थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिएक्ट कर रही है, जिसके कारण ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है। तो जीवन में कभी किसी प्रकार का रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी जुपिटर के कारण और रिस्क जो टेकिंग नेचर होता है वो सन के कारण होता है। तो इन दोनों कॉम्बिनेशन आपके जीवन में देखने को मिलेगा, यानी रिस्क लेने से भी ज़्यादा पीछे नहीं हटेंगे और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी लाइफ में लेकर के आगे बढ़ने वाले रहेंगे। थर्ड फिंगर की सबसे अच्छी खास बात यह होती है कि क्रिएटिव माइंडसेट ज़्यादा देखने को मिलता है, इसलिए हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन करने की आदत देखने को मिलती है। रॉयल्टी बेस्ड पर्सनैलिटी को इंडिकेट करता है और सेल्फ मेड पर्सनैलिटी होता है। इसका मतलब ये रहता है कि सबसे ज़्यादा जीवन में सफल खुद के मेहनत, पराक्रम, कोशिशों की बदौलत ही होते हैं। फर्स्ट फिंगर का झुकाव आपके सैटर्न की तरफ है। अध्यात्म में ये रुचि बढ़ाता है, धार्मिक बनाता है। तमाम तरह के धर्म ग्रंथ, रहस्यमय विद्याओं के प्रति रुचि होना और थोड़ी वैराग्य की भावना होना, जिसके तहत भीड़ से अलग रहने के योग निर्मित होते हैं। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला फ्रेंडली नेचर अप्रोच को दर्शाता है। हर व्यक्ति के साथ संबंध तकरीबन अच्छे या लंबे रिश्ते कायम करके रखना, हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढालना, ये सब बेसिक नेचर में आता है। फिंगर के नोट्स यहाँ डेवलप क्लियर कट नहीं है, थोड़ा यह कंफ्यूजिंग माइंडसेट देगा। डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस से सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने में। बाकी फिंगर के बीच में से गैप इंडिपेंडेंट नेचर अप्रोच को और थोड़े अधिक खर्चीलेपन को भी यहाँ पर व्यक्त करता है।
फेलेंजेस डेवलप ठीक है, इंटरनल मार्क्स थोड़ा सा वीक जा रहा है, तो फिजिकल फिटनेस पे ध्यान देने की आवश्यकता रहती है, क्योंकि इस कंडीशन में जल्दी थकान महसूस होने लगता है, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता हल्का वीक होने लगता है। तो फिजिकल फिटनेस पे जब ध्यान देने लगते हैं तो इन फ्यूचर हेल्थ के रिगार्डिंग दिक्कत नहीं आती है। थंब का जहाँ जॉइंट पॉइंट है वहाँ मांसल कम है, तो फ्लेक्सिबिलिटी नेचर में देखने को मिलता है। समय परिस्थिति के अनुसार अपने लिए गए डिसीजन या प्लानिंग में ईजिली चेंजेस अडॉप्ट कर पाते हैं। एडजस्टिंग नेचर, एटीट्यूड, पर्सनैलिटी को ये डेवलप करता है। थंब का साइज यहाँ पर शॉर्ट भी है, जिसके तहत टू the point बात करना सुनना ही आपको ज़्यादा पसंद रहने वाला रहेगा। जो यहाँ पर आड़ी रेखा आप देख पा रहे हैं फर्स्ट फेलेंज पे, ये धनवान होने का सूचक होता है। तो धन की स्थिति पर्याप्त मात्रा में जीवन में आपके रहने वाली रहेगी। और पाम के साइज़ के बारे में यहाँ बात किया जाए तो पाम का साइज़ आपकी लंबाई चौड़ाई दोनों में ही तकरीबन बहुत अच्छा है। लंबाई में ज़्यादा स्ट्रांगली रिएक्ट करने के कारण शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत ज़्यादा कर पाएंगे और इस कंडीशन में जो है एम्बिशियस नेचर को यह क्रिएट करता है। तो हाई थिंकिंग अप्रोच लाइफ के प्रति देखने को अच्छे से मिलेगा। सारे के सारे जोन हथेली में एक्टिव हैं, जैसे ये आपका इंस्पिरेशन जोन हो गया, एक्शन जोन हो गया, थिंकिंग जोन हो गया। तो जिस बात भी बात से इंस्पायर्ड होते हैं वहाँ पर आप प्लानिंग करते हो, फिर उसका डिसीजन अच्छे लेते हुए देखने को मिलते हैं। यहाँ पर बात करेंगे अब आपके गुरु के क्षेत्र के विषय में। तो गुरु के ऊपर आप देख पाएंगे कि आपके यहाँ पर प्योर विंडो का साइन अवेलेबल है इस क्षेत्र पे। तो जब इस प्रकार का साइन अवेलेबल होता है तो जीवन में पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान, इनकी कभी कोई कमी होती नहीं है। अच्छे खासे घर परिवार से बिलोंग करने के साथ साथ जीवन में बचपन से ही तमाम तरह के सुख समृद्धि प्राप्त होता है। मैरिड लाइफ के लिए भी ये फॉर्मेशन बहुत अच्छा माना जाता है, क्योंकि आफ्टर मैरिज लाइफ में प्रॉस्पेरिटी, प्रॉपर्टी, स्मूथनेस और तमाम तरह के सुख सुविधाओं के साथ तरक्की भी जीवन में प्राप्त होते हुए देखने को मिलता है। बहुत पॉजिटिव साइन होता है। जो जुपिटर पर विराजमान हो तो इस कंडीशन में जो एडवाइज़र होते हैं या गाइडर होते हैं या जो मेंटर होते हैं या जो गुरुजन होते हैं, बहुत अच्छे लाइफ में सपोर्ट करने वाले देखने को मिलते हैं। यही रीज़न है कि तमाम तरह के कष्ट या विपरीत परिस्थितियों का सामना डट करके आप कर पाएंगे और जीवन में इस कंडीशन में किसी चीज़ की भी कोई कमी होती ही नहीं है। जितनी भी सीधी खड़ी रेखाएं सब आपको एम्बिशियस नेचर देने वाली रहेगी। तो हाई थिंकिंग अप्रोच होने के साथ साथ कभी भी अपने थिंकिंग मेंटलिटी में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं, इसीलिए कंटिन्यूस एफर्ट्स डालते हुए या कंटिन्यूस ग्रोथ को यह यहाँ इंडिकेट करता है। वहीं यहाँ की जो आड़ी रेखा है ये यहाँ पर आपको बहुत दयालु किस्म का नेचर देने के साथ साथ प्योर स्पिरिचुअल कनेक्शन देगी, यानी धार्मिक बनाएगी, जिसके तहत अध्यात्म में रुचि बढ़ने के साथ साथ धर्म का पालन करने वाले यहाँ पर आप देखने को मिलेंगे। सोशल वर्कर, एनिमल लवर और खासकर दयालु किस्म की प्रवृत्ति को ये इंडिकेट करता है, जिसके अंतर्गत आगे से रह करके दूसरों की मदद करने की युति बनती है। और जितने भी ये स्क्वायर जैसे साइन क्रिएट हो रहे हैं ये सब प्रोटेक्शन का साइन है, तो धन धान्य से संपन्न जीवन में देखने को मिलते हैं।
शनि पर भी बहुत स्ट्रॉन्ग एक लाइन की अवेलेबिलिटी है, इसे ट्रुथ लाइन कहते हैं। जब ये रेखा अवेलेबल हो तो हमेशा सच का साथ देना, झूठ, फरेब, दिखावटीपन, धोखेबाजी जैसी चीज़ों से दूर रहना और लाइफ में अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी इस कंडीशन में बनती हुई देखने को मिलती है। इसलिए जीवन में ना ही धन की, ना ही किसी प्रकार के संयोग यानी अपॉर्चुनिटी की कोई भी कमी यहाँ पर नहीं रहती है। कंफर्टेबल लाइफ स्टाइल ही देता है और लाइफ में सेटिस्फेक्शन भी बहुत अच्छा इस प्रकार का लक लाइन देता है। भाग्य रेखा के बारे में देखेंगे तो ये आपकी जो लाइफ लाइन है वो यहाँ पर इस प्रकार से रन करते हुए बाहर की तरफ झुकी है। फिर ये आपकी सपोर्टिव लाइन भी बाहर की तरफ जा रही है, यानी लाइफ लाइन की पैरेलल सपोर्टिव लाइन जैसे गार्जियन एंजल लाइन कहते हैं। अब इनमें से जो लक लाइन है वो लाइफ लाइन से ही निकली है, माइंड लाइन से भी मर्ज होकर के फिर लाइफ लाइन से निकल के आगे की तरफ बढ़ रही है। अगर इन लक लाइन के विषय में बात किया जाए, एज के विषय में, तो यहाँ पर ये दोनों एज निकाल रहा है अपना 28 सबसे पहला, दूसरा 34, यानी इन दोनों एज में आपके द्वारा जो भी एफर्ट्स किया जाएगा, जिस भी काम में प्रयत्न किया जाएगा, उन सारे कार्यों में सफलता मिलने के साथ साथ बहुत ग्रेट सक्सेस या बहुत बड़ा धन लाभ की स्थिति बनाएगा। और इसी उम्र से कंटिन्यूस ग्रोथ यानी 28 से कंटिन्यूस ग्रोथ रहेगा। और जो लक लाइन है वो आपका अटैच्ड है मून से भी, तो इस कंडीशन में जन्म स्थान से दूर भाग्योदय होने के योग या शादी के तत्पश्चात कंफर्टेबिलिटी बढ़ने के योग, फॉरेन से कनेक्टेड बिजनेस या इंपोर्ट एक्सपोर्ट या ट्रैवलिंग के रिगार्डिंग भी काम करने से मिलने वाले भाग्योदय के योगों को निर्मित करता है। इस कंडीशन में पब्लिक सपोर्ट बहुत अच्छा मिलता है, इसीलिए किसी भी प्रकार के बिजनेस में ग्रोथ खासकर पब्लिक के सपोर्ट के द्वारा देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो लक लाइन है पूरी की पूरी सैटर्न तक पहुँच रही है, इसलिए आप अपनी लाइफ में फुली सेटिस्फाइड रहेंगे। अब इन सब के अंतर्गत विशेष योग भी निर्मित हो रहा है, जैसे यहाँ पर एक फिश सिंबल का साइन प्योर देखने को आपको मिलेगा, ये सूर्य का प्योर क्षेत्र है। और ये इस कंडीशन में आप जैसे ज़्यादा कुल दीपक बनते हुए देखने को मिलते हैं, यानी अपने कुल में, बिरादरी में सबसे ज़्यादा समृद्ध, प्रसिद्ध, धनवान या सबसे ज़्यादा पावर या पोजीशन में अच्छे देखने को मिलते हैं। पिता का मान सम्मान भी बढ़ाता है, पिता से सुख प्राप्ति की योगों को भी निर्मित करता है। और जब सूर्य पर मछली बने या किसी के केतु पर जब मछली बनता है, ये दोनों क्षेत्र ऐसे होते हैं जिसमें पैतृक संपत्ति या पैतृक धन लाभ या पैतृक गुण निश्चित रूप से प्राप्त होता है, यानी पितरों का कृपा आशीर्वाद मिलता है। तो ये दोनों कॉम्बिनेशन ग्रेट सक्सेस आपको लाइफ में देगा और कभी भी धन की, ना ही इज्जत सम्मान की, ना ही किसी प्रकार की संतुष्टि की कोई कमी नहीं रहने वाली है आपकी लाइफ में। ये सारे फॉर्मेशन बहुत बढ़िया है। हल्के फुल्के एक दो जगह क्रॉसेस निर्मित हुए हैं, लेकिन इसका बहुत ज़्यादा कोई नेगेटिव असर यहाँ पर नहीं रहने वाला है, ये बिल्कुल नॉर्मल साइन है। इसके अलावा सूर्य के बारे में देखेंगे तो सूर्य भी फिश सिंबल के साथ ही आपका स्टार्ट होते हुए we symbol ऊपर की तरफ भी बना रहा है। तो इस कंडीशन में ये मल्टीपल सोर्सेस ऑफ फंडिंग को एक से ज़्यादा माध्यमों से धनार्जन करने के साथ साथ अनेकों माध्यम में धन खर्च करने की योग भी बना देता है। लेकिन इन सब के बावजूद भी कभी भी पैसों में कमी होती नहीं है।
पैसा दे करके दूसरों से काम कराने की आदत भी इस कंडीशन में देखने को मिलता है। तो ये सूर्य मान सम्मान, इज्जत, प्रतिष्ठा, इन सारी चीज़ों को बढ़ाने वाला रहता है और आप एक समय पर एक से ज़्यादा काम करने वाले भी रहेंगे, क्योंकि मल्टीटास्किंग आपका नेचर है। हर क्षेत्र में हाथ आजमाना या एक से ज़्यादा स्किल आपके अंदर यहाँ देखने को मिलेगा। बीच में जो ये रेखा जा रही है इसे विद्या रेखा कहते हैं। तो दूसरों को गाइड, एडवाइस, सजेशन या फिर कंसल्टेंसी के रिगार्डिंग कोई भी काम करने से भी लाभ अच्छा यहाँ देखने को मिलता है। फिंगरप्रिंट्स के अकॉर्डिंगली जो इस प्रकार की आकृति बन रही है इसे लूप ऑफ सीरियसनेस कहते हैं। तो कहीं ना कहीं रहते रहते थोड़ा सीरियस नेचर हो जाना, भीड़ से अलग रहना, एकांत प्रिय किस्म का व्यक्तित्व इसी कारण से आपका होता है और थोड़ा ये मूडी नेचर भी देता है। यहाँ पर बीच में जो ये रेखा जा रही है ये यशस्वी योग का निर्माण करती है। तो खुद के पराक्रम, मेहनत के बदौलत जीवन में सफलता के साथ साथ अपना घर बना पाने में भी सक्षम रहेंगे। मरकरी माउंट थोड़ा सा वीक हो रहा है तो कई मरतबा बातें मन में दबी रह जाती हैं, लेकिन एक सत्यधिक रेखा मीठी बोली की निशानी होती है। तो अपने बातों से किसी को अच्छा प्रेरित, प्रभावित या फिर आकर्षित कर पाने या बांधे रखने की अपनी बातों से सक्षमता आपके अंदर अच्छी रहेगी। वहीं जो हृदय रेखा है यहाँ से बहुत स्ट्रॉन्ग लाइन निकल के आपके यूनियन लाइन की तरफ झुक रहा है, जिसके कारण आप अपने स्पाउस के प्रति भी डेडिकेटेड, ऑनेस्ट, लॉयल ज़्यादा रहेंगे। हृदय रेखा यहाँ से सीधे निकलते हुए आपके गुरु से कंजंक्ट है, जो कि इमोशनल नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन में दिल से ज़्यादा सोचना, दिल के द्वारा अत्यधिक निर्णय लेना, इमोशन बेस्ड पर्सनैलिटी को यह यहाँ क्रिएट करके देता है। और यही रीज़न है कि आप जैसे ज़्यादा दूसरों पर ट्रस्ट जल्दी करते हैं या एक्सपेक्टेशन ज़्यादा लगा लेते हैं। झूठ, फरेब या फिर किसी भी प्रकार के जालसाजी जैसी चीज़ आती ही नहीं है करना। दिल के साफ देखने के अंतर्गत सॉफ्ट हार्टेड देखने को मिलते हैं। ऑनेस्ट, लॉयल्टी आपके अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। जिस भी व्यक्ति के साथ रहेंगे अपने तरफ से 100% एफर्ट्स उन व्यक्ति के लिए देने वाले आप यहाँ रहेंगे। और जो बीच में कुछ रेखाएं जा रही हैं ये सब प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी देती है और बहुत ज़्यादा ही एक प्रकार से धर्म के प्रति जागरूक करने लगती है, लॉजिक ढूंढने लगते हैं हर बात के पीछे। वहीं जो हृदय रेखा की श्रृंखला है कुल मिलाकर के ठीक चल रही है लाइन, तो स्वास्थ्य संबंधी ज़्यादा दिक्कत नहीं रहेगा, रिश्ते नाते अच्छे से आप मेंटेन कर पाएंगे। माइंड लाइन और लाइफ लाइन में जब आइलैंड का ऐसा फॉर्मेशन हो तो बचपन थोड़ा कष्ट में देखने को मिलता है, लेकिन इसके बाद में जाकर के माइंड और लाइफ लाइन में जो इंडिपेंडेंसी भी आ रही है वो भी बहुत लेट आ रहा है, यानी 28 से इंडिपेंडेंसी आ रही है, यानी कहीं ना कहीं अभी भी आप अपने घर परिवार के बंधनों में बंधे हुए हैं। इसका मतलब ये रहता है कि मन के मुताबिक ज़्यादा काम नहीं कर पाते, अभी भी गाइडेंस या सपोर्ट घर परिवार का लेकर के चलते हैं। 28 में प्रोग्रेस लाइन बहुत अच्छी निकली है और इसके बाद माइंड लाइन पूर्णतः इंडिपेंडेंट भी हो रहा है, तो खुद के दम पर काम करना या रिस्क लेना या डिसीजन लेना प्रारंभ आपका हो जाएगा और बहुत अच्छी खासी रेखाएं ऊपर की तरफ झुक रही हैं एक का एक। उम्र 37 में, तो 37 तक आते आते बहुत अच्छा मनी माइंडसेट हो जाएगा या फिर एक से ज़्यादा माध्यमों से अर्निंग बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, क्योंकि जब स्ट्रॉन्ग लाइन मरकरी की तरफ झुकता है तो ये प्योर बिजनेस में सफल होने जैसे युवकों को या सेटिस्फेक्शन बिजनेस के द्वारा मिलने के योगों को दर्शाता है। और सेटिस्फेक्शन तभी मिलता है जब बिजनेस बहुत शानदार चल रहा हो या उसमें विकास हो रहा हो।
और माइंड लाइन आपकी बिल्कुल स्मूथ है, बिल्कुल स्ट्रेट है, तो टू the point बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, ये भी आपकी बेसिक नेचर में रहेगा। सपोर्टिव लाइन आपके हथेली में दिख रही है 21 से, यानी इस उम्र से कहीं ना कहीं सपोर्ट दूसरों का अच्छा प्रारंभ होता दिख रहा है। बाहर की तरफ जितनी भी ये सब रेखाएं झुक रही हैं, इस बात का प्रमाण है कि आपको अपना होम टाउन से बाहर जाना ही पड़ेगा और बाहर सेटल होने के चांसेस मैरिज के बाद तो खासकर बहुत ज़्यादा ब्राइट हैं। और अभी मरकरी लाइन डेवलप्ड हुआ नहीं है, लेकिन इन फ्यूचर ये डेवलप्ड अगर होता है तो इस कंडीशन में ये स्किल्स को भी डेवलप करेगा, लर्निंग हैबिट को भी डेवलप करेगा और अर्निंग जो हो रही है उसको सेविंग में कन्वर्ट भी करेगा। अभी ये ऐसा होता है कि पैसा रुकता नहीं है, खर्चे तो बहुत ज़्यादा बंधे हुए देखने को मिलते हैं। तो इन फ्यूचर ये प्रोमिनेंट जब होगा तब पैसा अच्छा रुकेगा भी और उसका सदुपयोग भी हो पाएगा। और जो मिड में ये रेखा जा रही है जिसमें ट्रायंगल का हल्का सा साइन बना हुआ है, तो इस कंडीशन में खुद से बात करने की आदत भी होती है और लाइफ में सडन गेन और प्रोग्रेस देखने को मिलता है। एंसेस्टर ब्लेसिंग्स को ये यहाँ पर दर्शा रहा होता है। इसीलिए लंबी आयु और घर परिवार के प्रति तमाम तरह के सुख समृद्धि को ये दर्शा रहा होता है। अभी सूर्य रेखा और अगर स्ट्रॉन्ग होती है और यहाँ रेक्टेंगल का किसी भी कारणवश साइन बनता है तो इस कंडीशन में भी प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट बहुत होने के चांसेस ये क्रिएट कर देगा। अभी तो बहुत सारे साइंस आपके हथेली में बनना बाकी ही है, लेकिन ये जो गार्जियन एंजल लाइन है इसका काम है प्रोटेक्शन देना, तो हमेशा कहीं ना कहीं से आपको सपोर्ट मिलते रहेगा, जिसके कारण आपके काम बनते रहेंगे और बिगड़े काम जो है बनने के साथ साथ तमाम तरह के उलझनों से भी आप निकलते रहेंगे दूसरों के सहयोग के द्वारा। 24 के पहले तक की उम्र में आप थोड़े एग्रेसिव ज़्यादा थे, इंस्टेंट डिसीजन लेकर के लॉसेस भी खाते थे। इंटरनल मार्स की स्थिति पर थोड़ा काम करने की ज़रूरत है, बाकी आउटर मार्स डेवलप ठीक है तो मेंटली स्ट्रांग रहेंगे। हल्का सा family life issue, minor issue आ सकता है 34 में, बाकी उसके अलावा तो कोई दिक्कत ऐसे मेजरली है नहीं आपके लक लाइन में भी और यहाँ पर लाइफ लाइन के ऊपर भी। शुक्र के ऊपर जब आड़ी रेखाओं की श्रृंखला ज़्यादा रहे तो इस कंडीशन में ये अननेसेसरी वरीज देता है, जो कि ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग या फैमिली प्रेशर के द्वारा आता ही है। फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थोड़ी ज़्यादा बढ़ा देता है और इस कंडीशन में जॉयफुलनेस या हैप्पीनेस पर ये दिक्कत देने लगता है। तो शुक्र आपका क्षेत्र विकसित अच्छा है, जो प्योर लग्जरियस लाइफ को इंडिकेट करता है, भोग विलास और तमाम तरह के सुख समृद्धि युक्त जीवन शैली देता है, लेकिन आड़ी रेखा उन सभी जो सुख है उन सभी में कमी लेकर के आ जाता है। इसीलिए अपने आप को नेगेटिविटी से दूर रखने या फैमिली मैटर से दूर रखने की सख्त यहाँ पर आवश्यकता है, तब जाकर के पीस, हैप्पीनेस या इंजॉयबल ये सारे कॉम्बिनेशन लाइफ में देखने को मिलेगा। सीधी खड़ी रेखा अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी देती है ताकि लाइफ स्टाइल बेटर हो सके। हालांकि ये शुक्र आपको शौकीन किस्म का नेचर भी देगा, जिसके तहत अपने सारे शौक अरमानों की पूर्ति करने के साथ साथ अधिक खर्चीलापन भी इसी कारण से, क्योंकि छोटी मोटी चीज़ों से डील नहीं करते, हमेशा रॉयल्टी और गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को मेंटेन करने के कारण खर्च ऐसा शुक्र ज़्यादा करवा देता है। फैशन, ब्यूटी, डिज़ाइनिंग जैसी चीज़ों पर भी इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। केतु वैसे अच्छा है, जितना धार्मिक रहें उतना ज़्यादा लक इन्हेंस होता रहेगा। मून का कनेक्शन है, मदर सपोर्ट अच्छा देता है। चंद्र वैसे विकसित ठीक है, तो जितना ज़्यादा सकारात्मक रहें उतना ज़्यादा पॉजिटिविटी लाइफ में फैलता आपके जाएगा।
लेफ्ट हैंड में भी देखेंगे लक लाइन के बारे में तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कि मून के एरिया से लक लाइन चल रहा है और लक लाइन सीधे निकलते हुए आपके जुपिटर तक पहुँच रहा है, जो सेकंड वन स्टार्ट हो रहा है 36 से। तो जुपिटर पर जब लक लाइन पहुंचती है तो कंपटीशन बिल्कुल ख़त्म ही कर देती है ये, यानी जिस भी क्षेत्र में आप रहेंगे वहाँ पे आपको कॉम्पिटिटर बहुत कम टिक पाएगा। उस क्षेत्र में आप सबसे अव्वल या सबसे प्रसिद्ध, समृद्ध या फिर सबसे ज़्यादा नामी आपका काम या आपका एक प्रकार से व्यापार या सर्विस देखने को मिलेगा। इसीलिए लाइफ लाइन भी बहुत स्मूथ होती जा रही है, माइंड लाइन भी स्मूथ रिएक्ट कर रहा है क्योंकि ट्रिमेंडस सक्सेस दिख रहा है 36 से। अभी अब 28 से तो है ही, लेकिन 36 से कंटिन्यूस ग्रोथ आपके लाइफ में रहेगा और 28 से प्योर अर्निंग स्टेबल होना शुरू हो जाएगी या ग्रोथ उसमें भी होना शुरू हो जाएगा। और ध्यान रहे फिश सिंबल जैसे साइन है यहाँ पर, लेकिन तब भी लाइफ में थोड़ा तो स्ट्रगल ये देता है। पिता से वैचारिक अनबन मतभेद भी कई मर्तबा होगा, साथ ही डिफेम भी होगा। थोड़ा स्ट्रगल स्ट्रेस इसलिए होगा ताकि आप लाइफ में नया कुछ ना कुछ बड़ा स्टेप लें, बड़ा रिस्क लें या मेंटली या फिजिकली और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएं। इसलिए जब जब स्ट्रगल आए तो ईजिली फेस करिएगा, उस स्ट्रगल के बाद बहुत ट्रिमेंडस ग्रोथ या सक्सेस या गुड रिजल्ट आपको प्राप्त होगा। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।